एनसीपी और Shiv Sena के बीच मतभेदों को देखते हुए Maharashtra BJP के प्रदेश अध्यक्ष chandrakant patil ने कहा कि अगर Shiv Sena चाहे तो हिंदुत्व और महाराष्ट्र के विकास के मुद्दे पर बीजेपी Shiv Sena के साथ गठबंधन के लिए तैयार है। हालाँकि पाटिल का कहना है कि चुनाव वो अलग-अलग ही लड़ेंगे, लेकिन जो स्थिति दिख रही है, क्योंकि कई बार अनबन की खबरें भी सामने आ रही थी और ऐसे में बीजेपी की तरफ से इसको एक ऑफर के तौर पर कहा जा सकता है, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि अगर Shiv Sena आना चाहे तो बीजेपी के साथ सरकार बनाना चाहे तो उसके लिए बीजेपी तैयार है, लेकिन जो चुनाव होगा वो दोनों ही पार्टियां अलग-अलग लड़ेंगी, क्योंकि जो मतभेद की स्थिति बन रही थी, जो बातें सामने आ रही थी, क्योंकि कांग्रेस का भी आरोप था कि वहां पर उनसे राय मशवरा नहीं लिया जाता है, एक ही पार्टी सब कुछ कर रही है, और इन मतभेदों के बीच बीजेपी की तरफ से ये ऑफर। दरअसल Maharashtra BJP के प्रदेश अध्यक्ष हैं chandrakant patil, उन्होंने कहा कि अगर Shiv Sena चाहे तो वो हिंदुत्व और महाराष्ट्र के विकास के मुद्दे पर बीजेपी का दामन थाम सकती है। बीजेपी Shiv Sena के साथ गठबंधन के लिए तैयार है। हालाँकि पाटिल ने यहां यह भी स्पष्ट किया कि चुनाव अलग-अलग ही दोनों पार्टियां आने वाले वक्त पर लड़ेंगी, लेकिन फिलहाल जो स्थिति महाराष्ट्र में है, कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं और ऐसे में सरकारों में मतभेद होने की वजह से महाअघाड़ी विकास पार्टी वहां पर है और इन अगर आ, लगता है कि काम नहीं हो पा रहा है तो बीजेपी सकारात्मक रुख इस विषय पर दिखा रही है और उन बड़ा बयान बीजेपी की तरफ से कि अगर Shiv Sena साथ आने को तैयार है तो बीजेपी और Shiv Sena मिलकर महाराष्ट्र में सरकार बना सकते हैं। chandrakant patil का ये बड़ा बयान ऐसे वक्त पर जब महाराष्ट्र में कोरोना के केसेस लगातार बढ़ रहे हैं और इस बीच अनबन की खबरें भी लगातार एनसीपी, कांग्रेस और Shiv Sena के बीच में सामने आ रही थी, जिसको लेकर जब ये सवाल पूछा गया तो बीजेपी के नेता की तरफ से ये साफ कहा गया कि अगर चाह रहे हैं Shiv Sena वाले तो वो साथ आ सकते हैं और दोनों पार्टियां यानी बीजेपी और Shiv Sena मिलकर सरकार बना सकती हैं।